अमनत यात्रा के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट आज से सूरत न्यू सिविल हॉस्पिटल सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा 45 दिनों की यात्रा के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट जरूरी है 13 साल से कम और 75 साल से अधिकुम्र के लोगों के फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए ओपेडी सुभर 9 बज़े से एक बचे तक चलेगी अमरनाथ यात्रा जाने वाले शद्धालू की अस्पताल में बॉडी फिटनेस शेक अप के लिए सुभर 7 बज़े से लाइन में लगाना शालू हो गया है भारत के पवित्रत तेर्थ धाम में एक माने जाने वाला यह अमरनाथ यात्रा चाने वाले शद्धालू हर साल छे से 7000 लोगों की सूरत से प्रस्थान करते हैं जिसके शल्दे गुज्रास सरकार के और से अभी तक कोई पुरी व्यवस्ता नहीं की जा सकी है कोरोना काल में भारत सरकार ने तिर्थ यात्रियों को दो साल तक अमरनाथ यात्रा पर जाने से रोक लगा दी थी इस साल कोरोना का तीसरा चरण समाप्त होते ही गुज्रास सरकार यहां भारत सरकार ने संपूर्ण रोक हटा दीती है अमर्नात यात्रा के लिए जाने वाले तिर्थी यात्रियों में खासा उत्सहा है उन्होंने कहा कि इस साल अमर्नात यात्रा के उत्खाटन में सुरज शहर के शहसे 7000 श्रद्धालू की जगा 60-70000 श्रद्धालू यात्रा में शामिल हो सकते है और श्रद्धालू का कहना है कि गुजरात और भारत सरकार की ओर से अमरनाति यात्री श्रद्धालू के लिए परियापतव्य वस्ता की जाए जता दर्शार्दी ने फितने सर्टिफिकेट नी इसेवा आपे जे यात्री ने फितनेस मा तकोरता मली रहे आसा ने चीज फितनेस सर्टिफिकेट इस्चु थे जाए अने बैंक नी अंदर के ओना रजिस्केशन थी जाए यहां काई तकलिफ पड़ती होई छे तो अमें अमरू ग्रूप त्या देओने हेल्पूल करता होई छे विवस्ता सराल बने एरी ते अमें यहां एक ग्रूप तरीके बदायने बोठोर करियापता होई छे अने यात्रानी अंदर या जता यात्रियोंने पड़ तकलिफ पड़ती होई ते अनुँ पूरे-पूरो मिलको गाइड़ती होई आओ उर्से ओचा मोचा दस्याँ यात्रियों अमरूप जाए ते लागी रही होचे कारण की चला बे वरस्ती यात्रा सस्पेंड थी पर ले यात्रा जहीन हो सकी थी पर चला बे वरस्त ना अने आ वरस्त ना भेगा मौली ने जस्से कजार यात्रियों अमनात यात्रा जाई